बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। क्लास टू, उम्मीद करती हूँ कि सब बच्चे खैरियत से होंगे। प्यारे बच्चों, कारवान उर्दू की किताब में आज हम पढ़ेंगे Wahid और जमा। उसके लिए सफ़ा नंबर 140 और 141 यानी 140 एंड 141 आपने खोलना है। प्यारे बच्चों, आज हम पढ़ रहे हैं Wahid और जमा। Wahid जो है वो एक चीज़ को कहा जाता है और जमा दो से या दो से ज़्यादा चीज़ों को कहा जाता है। जैसे जैसे आप स्टेप वाइज पढ़ रहे हैं, क्लास वन में आपने पढ़ा था कि अलिफ़ के साथ आपने बड़ी ये लगा देनी है तो आपकी जमा बन जाती है, जैसे तारा और इसकी जमा हो जाएगी तारे, जैसे जूता इसकी जमा हो जाएगी जूते, यानी आखिरी हर्फ अलिफ़ हटा देने से और बड़ी ये लगा देने से आपका जो है Wahid वो जमा में तब्दील हो जाएगा। इसी तरह कुछ Wahid जमा हैं जिसमें अलिफ़ नून गुन्ना लगाया जाता है, फिर है ये नून गुन्ना लगाया जाता है। इसी तरह इस तरह जो है Wahid जमा इसके बनाए जाते हैं। तो वो आपने क्लास वन में अलिफ़ वाला पढ़ा था, आज जो आप पढ़ने जा रहे हैं वो अलिफ़ और नून गुन्ना वाला है। तो आइए हम देखते हैं कि इन Wahid को जमा में कैसे तब्दील करते हैं। Wahid जमा उर्दू में छोटी ये पर ख़त्म होने वाले ज़्यादातर अल्फाज मुअन्नस बोले जाते हैं, जैसे हड्डी, थैली, टोकरी और सब्ज़ी वगैरह। इन अल्फाज की जमा बनाने के लिए छोटी ये को नुक्तों वाली आधी शक्ल है ये ये की में बदल देते हैं और इसमें अलिफ़ और नून गुन्ना, जैसे ये आपको नज़र आ रहा है, नून गुन्ना का इजाफ़ा कर देते हैं। तो इस तरह आपकी ये Wahid जो है वो जमा में तब्दील हो जाएगा। वो कैसे? मिसाल यहाँ पर आप देखें Wahid और जमा। आप यहाँ पर देखें लफ्ज़ लिखा हुआ है हड्डी, हे डाल हड डाल छोटी ये डी हड्डी। इसकी जमा बनाने के लिए हड आप ऐसे लिखेंगे, हे और डाल, हे डाल हड डाल ये डी। अब जहाँ पर जो ये है वहाँ आपने ये जो है वो हमारी आधी शक्ल में तब्दील हो जाएगी। आधी शक्ल के साथ आपने अलिफ़ और नून गुन्ना लगाना है और ये बन जाएगा हड्डियाँ। इसी तरह थैली आप देखें, थे ते और हे और ये आप इसी तरह लिख लेंगे, ठीक है। लाम भी आ जाएगा। छोटी ये जो है आपकी यहाँ पर, आपकी यहाँ पर ये आधी शक्ल में तब्दील हो जाएगी। आधी शक्ल में तब्दील होने के बाद आपने इसके साथ अलिफ़ और नून गुन्ना लगाना है तो आपकी थैली Wahid है और इसकी जमा हो जाएगी थैलियाँ।
नेक्स्ट है टोकरी। टोकरी भी इसी तरह आप लिख लेंगे, टेवा टो काफ टे कर लिखेंगे। यहाँ पर जो आपकी छोटी ये है, यहाँ पर आपकी आधी शक्ल में चेंज हो जाएगी और आगे आ जाएगा अलिफ और नून गुन्ना, तो आपकी जमा बन जाएगा टोकरियाँ। तो प्यारे बच्चों, इस तरह जो आप सबक पढ़ रहे थे हमारा खुशगवार माहौल, उसमें आज आपका सवाल नंबर पाँच है कि नीचे दिए गए अल्फाज की जमा बनाएं, Wahid और जमा। ये हमारे पास सारे जो हैं वो Wahid हैं, हमने इनकी जमा लिखनी है। ये काम आपने अपनी किताब पर सफ़ा नंबर एक सौ इकतालीस पर ही करना है, यानी फोर्टी वन पर। पहला लफ्ज़ है रोटी, जमा हो जाएगी रोटियाँ, बोटी बोटियाँ, मुर्गी मुर्गियाँ, बिल्ली बिल्लियाँ, बकरी बकरियाँ, लकड़ी लकड़ियाँ, पर्ची पर्चियाँ, लड़की लड़कियाँ, झाड़ी झाड़ियाँ, डाली डालियाँ, जाली जालियाँ, मछली और मछलियाँ। आप यहाँ पर देखें जहाँ पर ये सारे लफ्ज़ जो हैं वो मुअन्नस हैं और यहाँ पर जो है छोटी ही जो है वहाँ पर हमारे पास आधी शक्ल में चेंज हो जाएगी और उसके साथ अलिफ और नून गुन्ना लगाएंगे तो आपके पास ये आपकी रोटी की जमा रोटियाँ हो जाएंगी। इसी तरह हमने सब में ये किया है कि यहाँ पर छोटी ये आ रही है, वहाँ हमने जमा में इसकी आधी शक्ल लिख दी है और सब के आखिर में अलिफ और नून गुन्ना लगाने से हमारे पास ये जमा बन गई है। तो प्यारे बच्चों, आज का आपका ये काम है कि आपने ये Wahid जमा अपनी किताब पर खुशखत लिखने हैं और इनको याद भी करना है। अल्लाह हाफिज़।